आखेर ये लोग ऊट का मुँ इस तरीके से क्यों बाँद रहे हैं? जब कोई फिमेल ऊट मर जाती है तो उसके बच्चे को पालने के लिए चरवाए उस बच्चे को दूसरी फिमेल ऊट को गोद दिलाते हैं जिसके लिए वो लोग female camel का मूँ बान देते हैं ताकि वो उसकी smell न पैचान सके और नहीं उसे अपने दातों से काट सके क्योंकि इनके दात बहुत खतरनाक होते हैं फिर उसकी कोक सिल देते हैं और फिर उस बच्चे को मा के नीचे छोड़ देते हैं ताकि वो उसे गोद ले ले और दूद पिला के पाल सके इस तरह से camel adoption प्रोसेस होता है इसके बाद चरवाय बच्चे को चुरा के ये confirm करते हैं कि मा बच्चे के पीछे आ रही है या नहीं